इस नई वीडियो में नई जानकरी के साथ प्रारी में प्रकारी में या तो इस वीडियो में हम आपको इन ही सवालों के जवाब देने वाले हैं तो हमारे साथ आप बने रही है उरे वीडियो में आखिरी तक हम आपको यह बताना चाहेंगे कि गौर्णमेंट आफ इंडिया की तरफ से एक दो दिन पहले ही नए अडवाइजरी नोटिफिकेशन आया है जिसमें यह क्लियर कर दिया गया है कि कोविड वैक्सीन लेक्टेट जो भी अवेलेबल है वो लगवा सकती है बिना किसी डर के और बिना किसी चिंता के और यह माना जा रहा है कि अघर आप अभी वैक्सीन लगवा लेती हैं तो हो सकता है कि अपको दूद से बच्चे को भी ट्रांसफर हो जाए आपके बच्चे में भी इम्मिनिटेव चाहिए दूसरा सवाल जो हमारे दिमाग में है कि अगर हमें महीना आ गिया है उसी टाइम पर हमारा महीना आ गिया है तो क्या हम वह सेफली वैक्सीन ले सकते हैं इस टाइम पर क्या वैक्सीन लगाने से हमें किसी प्रकार का कोई नुकसान होगा कोई साइड इफेक्ट होगा तो हम आपको ये बिल्कुल clear कर देते हैं कि इस समय पर यानि कि महीना आने के साथ अगरा vaccine लगवा लेती हैं तो आपको किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होगा vaccine की effectiveness पे कोई फरक नहीं पड़ेगा और आपको किसी प्रकार का side effect नहीं होगा वेक्सिन आपके लिए उतनी ही प्रोटेक्टिव है कि जितना कि आप नॉर्मल डेज में लगवाती और वैसा ही कोई side effect नहीं है कि जैसे आपने महीने के टाइम पे लगवाया तो उसे कोई extra side effect होने वाला है तो ये दिमाग से आप अपने चिंता निकाल दीजिए और without tension आप अपना वैक्सिन जरूर लगवाईए क्योंकि ये definitely अप्रोव हो चुका है कि वैक्सिन कोईट से बचाओ करने में बहुत जादा मददगार है Government of India की तरफ से जो तीसरा notification आया है वो ये है कि अगर आपने कोईट की वैक्सिन की एक डोस लगवाई है और उसके बाद आपको कोईट हो गया है तो अब आप second dose कब लगवाएंगे लगवानी चाहिए या नहीं लगवानी चाहिए तो recommendation के accordingly आप COVID से recovery के 3 महने बाद अपना second dose ले सकती है और लेना चाहिए ताकि आपकी immunity complete हो सके तीसरा सवाल जो हमारे दिमाग में है कि क्या गरवती इस्तरियों को भी ये वैक्सिन दी जा सकती है या नहीं दी जा सकती तो जो government of India का अभी जो latest notification आया है जो recommendation आई है उसमें अभी गरवती इस्तरियों को शामिल नहीं किया गया है और सरकार की तरफ से अभी ऐसी कोई recommendation नहीं है कि गरवती इस्तरियों को ये वैक्सिन दी जानी चाहिए या नहीं दी जानी चाहिए उन्होंने अभी इससे Contra Indicated वाली लिस्ट में ही रखा है यानि कि अगर आप वैक्सिन का रैपर पढ़ते हैं वैक्सिन के उपर जो प्रिंट आ रहा है उसमें यहीं आ रहा है कि गरवती इस्तरियों को ये वैक्सिन नहीं दी जानी चाहिए इस इंडिया के अंदर जितने भी गाइनेकलॉजिस डॉक्टर्स है उनका जो 35-40 अजा लोगों की एक संस्था बनी हुई है उस संस्था की लेडर्स की और अकॉर्डिंगली जो रिक्मेंडेशन है वो कहती है कि प्रेग्नेंसी में भी वैक्सिन लगना चाहिए इसके पीछे वजह यह है कि गर्ववती इस्त्रियां कोविड के इंफेक्शन के लिए जादा रिस्क पर है और अगर उनमें कोविड के इंफेक्शन होता है तो नॉर्मल लेडी से जादा सिव्यर होता है और ऐसी कंडिशन में बच्चे का नुकसान हो सकता है बच्चे के अकसिजन की कमी हो सकती है यह सब नुकसान देखते हुए हम लोगों का रिकमेंडेशन है कि वेक्सीन को प्रेगनेंट वुमेंड के लिए अलाव किया जाना चाहिए उमीद करते हैं कि सरकार इस पर जल्दी ही कोई फैसला लेगी और प्रेगनेंसी में भी इस वेक्सीन को तो इस वीडियो में हमने आपके कई कोईशन के जवाब देने की कोशिश की है और इसमें जो सबसे इंपार्टन चीज है कि प्रेगनेंसी में अभी कोई वेक्सीन कांटरा इंडिकेटेड है बट लेक्टेटिंग मदर्स या ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स ले सकती है उनको अगर आपको एक डोस लेने के बाद में कोविड हो गया है तो आप सेकंड डोस तीन मेने के बाद ले सकती है और वो लेनी चाहिए छोड़नी नहीं है अगर आपको वीडियो लाबदायक लगा हो तो तुरंत आप इस अपने फ्रेंड्स में और रिलेटिव में जरूर शेय वीडियो में नहीं जानकारी के साथ तब तक नमस्टार।